हेलो अब्रीवन चलिए आज हम इस वीडियो में डिस्कर्ट करने जा रहे हैं रियक्शन्स इंवाल्विंग क्लीवेज आफ सी ओ एज बॉन्ड मिस ब्रेकिंग कहा होगी यहां से होगी ठीक है पिछले वाली वीडियो हमने पढ़ा था ओ एज बॉन्ड थे ठीक है ना रियक् क्या लेंगे हम एथे नोइक एसीड लेंगे सी एस थ्री सी डबल वान ओ यहां पे ओ एस ठीक है इसको हम क्या करेंगे इसको हीट करेंगे किसके प्रिजेंस में हैं है प्रिजेंस में हीट करेंगे देखें एस चीज का फॉर्मेशन करेंगा एन हाइड्राइड का फॉर्मेशन करेंगा तो यह अस्ति टू यह एक जो बांड इसी से जुड़ जाएगा सी डबल बांड ओं इसे क्या नाम इसका एथे नुए की एन हाइड्राइड ठीक है इतना द्यान किया करते हैं जब हम एस्सक्राइड को क्या करते हैं फासपोरस पेंटा ओक्साइडिया सल्फियूरिक एसिड के प्रिजेंस में हम इसको क्या करते हैं हीट करते हैं तो क्या फॉर्म होता है हमारा ये एन हाइड्राइड का फॉर्मेशन होता है थीक, दूसरा देके दिया गिया Esterification इसको देखे हैं हमने पहले भी पढ़ चुका Esterification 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 में देखे क्या होती है amine Chop quickly acid होती ही ये क्या करती है alcohol के साथ reaction करके in the presence of Acid थीक है, कोई Acid लेती Acid catalyze होता तो क्या बननाता है Ether का formation करता ठीक है देखनेजे यहां पे R COOH है ठीक है प्लस है R SOH ठीक है इसका देखे जो रियक्षन हम कराते हैं catalyst लेंगे concentrated H2SO4 या fill ले सकते हैं HCL gas ठीक है एज रियक्षन लेते हैं तो देखे यह जो होता इसको हम simply H positive लिग सकते हैं तो यहां पे केवल H positive लिग देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं रहेगा ठीक है न तो यहां पे यह जो reaction है यह क्या होगी यह दोनों ही direction में होगी ठीक है तो यहां से हम जानते हैं तो यह जो है यह वाला molecule का होता है यही पढ़ रहे है न तो reactions involving cleavage of OS bond तो यहां से OS निकल जाएगा और इसका क्या निकलेगा यहां पे hydrogen mist water molecule का कर जाएगा eliminate कर जाएगा और यहां पे क्या बनेगा देखे आर आर सी ओ ओ यहां पे देखे आर सी ओ और इसका ओ यह आर डैस यह बनेगा plus S2O बनेगा ठीक है यही देखे बन जाएगा यही क्या हमारा easter है ठीक है sterification में क्या होता है जब क्या होती है carbonic acid alcohol के साथ react करती है in the presence of concentrated S2SO4 या SCL gas यह क्या करते है as a catalyst करते तो easter का क्या होता है formation होता है यही देखे दियागे carbonic acid is terrified with alcohol or phenol in the presence of mineral acids concentrated S2SO4 or SCL gas as a catalyst ठीक इसका देखिए हम mechanism कैसे समझते हैं हम इसकी जगह पर क्या ले सकते हैं phenol भी ले सकते हैं ठीक तो suppose कर लिजे यह RCOOS हमने ले लिया प्लस यह phenol ले लिया यहां पर क्या हो गया OS ले लिया तो अगर इसका reaction कराएंगे तो यहां पर यही देखे क्या हो जाएगे यह निकल जाएगा ठीक है acid catalyze हो रहा है तो क्या बन जाएगा इसको पहले मैं इसी को बना दे रहाँ यह O हो जाएगा ठीक है दूसा देखे क्या है यह O है ठीक अब देखें यह क्या जुड़ा है इसे यह C है यह double bond O है और यह R है ठीक है देखें यह R CO यहां पर हो गया और यह से जुड़ा तो यह water molecule क्या गर जाएगा eliminate कर जाएगा और इसकी भी structure अगर बनाना चाहते तो यही बनेगा इसका structure R हो जाएगा C double bond O यहाँ पे O R हो जाएगा ठीक है तो same देखे यही बनेगा इस तर्का formation होगा अब चलिए देखते है mechanism देखते हैं ठीक है इसी की mechanism देखेंगे mechanism मिस यह कैसे बन रहा है देखे जो हमारी यह carboxylic acid है R C double bond O O H ठीक है देखें क्या कर रहा है जो proton होता जबसे पहले क्या करेगा proton क्या करेगा यहाँ पे attack करेगा किस के साथ पहले reaction होगा proton के साथ होगा तो देखे किस सीज का formation कर लेगा यह इसके साथ देखे attack कर दिया इस oxygen पे attack करेगा H positive है तो क्या बना लेगा R C double bond O यहाँ पे क्या हो जाएगा O H positive हो जाएगा क्योंकि इसके पास कित्ते loan pair रहेंगे यहाँ पे 2 यह 2 4 देखे 2 loan pair है तो एक loan pair इसके साथ bond बनाएगा तो क्या बज़ेगा एक ही loan pair बज़ेगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा O H यह हो जाएगा ठीक है फिर इसके बाद देखे जो alcohol है यह हमारा alcohol molecule है जो फिर alcohol क्या कर देगा यह R है यह O है H है तो इसकी यह जो क्या है loan pair electrons है ठीक है इसके जो loan pair electrons यह क्या करेंगे इस carbon पे आगर के attack कर देंगे ठीक है तो क्या बना लेगा यहाँ पे R हो जाएगा यह C है जैसे ही देखे attack करेगा तो यह oxygen अपना electron लेकर के चली जाएगी ठीक है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा O H हो जाएगा इसके पास क्या हो जाएगा दो loan pair हो जाएगा ठीक है दो loan pair आ गया और नीचे देखे क्या जूड़ा है O H जूड़ा है और इधर क्या जूड़ा है यह O जूड़ा है नीचे H है ठीक है यह जो दो loan pair थे यह क्या कर लिए bond बना लिए केवल एक लोन पर बने और यहाँ पे इधर क्या जुड़ा है यह आर है ठीक है इतना समझ में आया अब देखे क्या होगा यहाँ से प्रोटान का ट्रांसफर होगा इसके पास कित्ते हैं यहाँ पे भी दो लोन पर है अब ये वाला देखे जो proton है ये क्या कर देगा ये transfer हो जाएगा इस proton का तो suppose कर लिजे अपना electron देखे लेकर के चली आएगी oxygen more electron negative अपना electron लेकर के चली आएगी तो ये जो S positive ये बचा है ये कहां पर आजाएगा इसके पास आजाएगा तो आगला देखे reaction ये क्या बन जाएगा इसका structure? proton transfer करेगा तो ये R हो जाएगा इधर T है यहाँ पर O ह है इधर क्या हो जाएगा O हो जाएगा इसके पास दोनों लोन पेर हो जाएगा यहाँ पर R है इस साइड क्या हो जाएगा O, और इसके पास आ रहा है, तो यह O, S2 हो जाएगा, इसके पास एक Lone Pair बचेगा, प्लस पॉजिटिक का चार्ज आ जाएगा, ठीक, अब देखे क्या होगा, इसके पास क्या होगा, मिल्लक कि यह देखे, अनिस्टेबल हो जाएगा, यह अनिस्टेबल हो जाएगा, तो यह क अपना यह जो है, water molecule लेकर के निकल जाएगा, तो अगली structure क्या बनेगी, यह R है, यह C है, यह double bond हो जाएगा, O के पास positive हो जाएगा, S हो जाएगा, यह water molecule देखे, eliminate हो गया, यहाँ पर क्या बचा, O है, और यह क्या है, R है, ठीक है, यहाँ पर water molecule क्या कर रहा है, eliminate कर जा रह ठीक है, फिर देके हमने पहले proton हो जानते हैं, जो catalyst होते हैं, वो क्या करते हैं, कि इवर reaction में participate करते हैं, at last में क्या हो जाते हैं, निकल जाते हैं, तो यहाँ पर यह catalyst है, यह क्या गर जाएगा, last में यह निकल जाएगा, इसको हम निकाल देते हैं, ठीक है, जो S positive में, minus S positive, जो प्रोटान था हमने लिया था वो क्या गर जाएगा यह निकाल जाएगा आप देखें यही है यह प्रोटान है ठीक है अब यह क्या कर रही आप इस्टर का फॉर्मेशन होगा ठीक है देखे यही था देखे क्या दिया था मगेरीन दा इस्टेरीफिकेशन आप कार्बोज़ीख एडिशन आप दा अलकोहल देखे फिर क्या होगा प्रोटान का ट्रांसफर होगा इंटेट्रा इंटरमेडियेट पने का कनवर्ण घृड्रॉक्षिन गृप इंटू ओ एस्टू ठीक है, which being a better living group is eliminated as neutral water, ठीक है, better living group हो जागए, यह water molecule eliminate कर देगा, the protonated ester to form finally lodges a proton to give ester, तो ester का formation कर देगा, ठीक है, तो यही देखें, यह इती रियक्शन मागेनियस थी, ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा यह, अब देखें, अगला क्या दिया गया है, reaction with PCL5, PCL3, SOCL2 है, ठीक है, और reaction with ammonia दिया गया है, ठीक है, चलिए इसको पहले देखें, यह पर पढ़ा दे रहें, फिर इसको यहाँ पर जो reaction दिया गया है, उसको हम यहाँ पर समझा देंगे, ठीक है, देखें, क्या दिया गया है, पहले PCL5, PCL3, इसको देखें, हमने alcohol वाले लेशन में भी पढ़ा था, ठीक है, देखें, क्या होता है, थाइनल क्लॉर है, थाइनल क्लॉरड है, थाइनल क्लॉरिड है, थाइनल क्लॉरिड इसको प्रिफरड काज गष्स की अगकिसिकीर। तो अभी इसको देखें यहां पे एक्स्प्लेंगे यह चौँ तक यहां देखें कार्वोग्जली के से रियक्ट विद अमोनियु तूगी अमोनियुम साल्ट अग्वी चान फर्दर हीटिंग एड हाइट तक फर एक्जाम्पल यह दिया गया इसको चलिए अब एक्स्प्ले के साथ इन दे प्रिजेंस अफ्पी रिडिन तो क्या देता था हम अल्किल प्लॉड देता है तो यहां पे देखें क्या हो जाएगा यह सब्सक्रिया और यह चीए आर्ड़ सी ओ जूड जूड जाएगी प्लस क्या बनाएगा पी ओ ल्ट्री बनाएगा प्लस एच्छियल बनाएगा इसका देखी क्या नाम होगा है यह फासफोरील क्लोराइड है फासफोरील क्लोराइड ठीक है और यह क्या है यह एसिट क्लोराइड का यह फॉर्मेशन करेगा ठीक है एसिट क्लोराइड ठीक और दूसरा देखें क्या कराएंगा अगर हम पीचियल 3 के साथ करात तो 3 moles आफ हमको क्या लेना पड़ेगा Rcos लेना पड़ेगा प्लस PCl3 यह क्या देगा 3 moles of Rcocl देगा प्लस H3po3 देगा ठीक है S3po3 क्या है यह phosphoric acid ध्यान रखेगा और अगर हम thionyl chloride के साथ कराते हैं RcoH यह SOCl2 क्या है यह thionyl chloride है तो इसके साथ देखे Rcocl बन जाएगा ठीक है प्लस SO2 gas निकलती है प्लस HCl यह gas escape कर जाती है ठीक है तो यह best method होगा ठीक है क्या करने के लिए acid chloride prepare करने के लिए क्योंकि इसमें से जो HCl gas होती है और SO2 होती है आसानी से escape कर जाती है ठीक है इसके बाद देखे क्या दिया गया reaction with ammonia reaction with ammonia का देखे formula क्या होता है NS3 होता ठीक है ammonia NS3 के अब देखे क्या करते है अगर हम reaction आप ammonia के साथ करते है हमारी सपोच कर लिए यह acid हो गया CS3 COOS acetic acid है reaction करा रहे है NS3 के साथ तो यह reversible reaction होगी तो क्या देगा CS3 COO NS4 देगा ठीक है positively miss ammonium acetate देदेगा ammonium acetate ammonium acetate को हम क्या करेंगे और तेजी के साथ गरम कर देंगे तो इसमें से जो water molecule रहेगा eliminate कर जाएगा और amide बना लेगा CS3 COONS2 बनाएगा ठीक है यहाँ पे देखे CS3 COONS2 बनाएगा और यह water molecule क्या हो जाएगा eliminate कर जाएगा वैसे ही अगर सब्सक्राइगा बेंजोई केसिड दिया गया है ठीक है यहाँ पे COOH है plus NS3 के साथ reaction कर रहा है तो यह क्या मना लेगा ammonium benzoate का formation कर लेगा ठीक है यहाँ पे क्या हो जाएगा यहाँ पे COONS4 यह positive यह negative मिस क्या है यह ammonium benzoate है ठीक है ammonium benzoate के फिर से देखे क्या करेंगा हम heat कर देंगे तो यह water molecule eliminate कर जाएगा दो मूल यहाँ से और एक ही है तो क्या बन जाएगा benjamide बन जाएगा ठीक है यहाँ पे क्या हो जाएगा COONS2 का formation हो जाएगा ठीक है इसका नाम क्या है ammonium benzoate यह बनेगा और देखे यह कोड दिया गया है benzen 12 di carboxylic acid ठीक है यहाँ पे यह दिया गया इस ट्रेक्चर यह है इधर भी COOH है यहाँ पे भी COOH है ठीक है क्या नाम है इसका benzen 12 di carboxylic हम numbering करेंगे तो 12 हो जाएगा तो इसका नाम हो जाएगा benzen 12 di carboxylic acid ठीक है इसका देखे simply यह common name क्या होता fathelic acid होता ठीक है fathelic acid को जब हम क्या कराते है NS3 के साथ reaction कराएगे तो reaction पहला तो reversible होगा ठीक है तो यहाँ पे दोनों जगे यहाँ पे क्या जूड जाएगा यहाँ पे हो जाएगा COO COONS4 positive हो जाएगा यहाँ पे भी COONS4 यह positive हो जाएगा ठीक है यह क्या है ammonium phethylate बन जाएगा क्या है ammonium phethylate बनेगा फिरते अगर हम इसको heat करते हैं तो यहाँ से 2 moles S2O निकल जाएगा क्या निकलेगा 2 moles S2O निकलेगा यहाँ पे क्या हो जाएगा COONS2 बनाएगा और यहाँ पे भी क्या बनेगा COONS2 बनाएगा phethylate माइड बन जाएगा ठीक है क्या बनेगा यह phethylate माइड अगर देके फिर से हम इसको strong heating करते हैं तो ammonia एक mole निकल जाएगी strong heating पे strong heating ठीक है strong heating करते हैं तो यहाँ से यह molecule डिस की एक hydrogen क्या कर जाएगी eliminate कर जाएगी और क्या बनाएगी phethylate माइड बनाएगी ठीक है यहाँ पे यह C है यह double bond O हो जाएगा यहाँ पे भी C double bond O है यह N है यह H बनाएगा ठीक है क्या है यही phethylamide है ठीक है चलिए ठीक है देखे इतना समझ में आ गया है तो पहला देखे था यह हमने रियक्शन में PCL5 और PCL3 और SCL2 के साथ किये तो यहाँ पे AC chloride बनेगा POCL3 और SCL निकलेगा ठीक है दूर्सादी के रियक्शन वित अमोनिया के साथ यही देखना है तो इस अमोनिया के साथ करेगा reversible reaction होगा अमोनिया में acetate बनाएगा फिर इससे heat कर देंगे तो क्या बना लेगा amide बना लेगा ठीक है तो इसलिए ठीक है इस वीडियो में इतना ही I hope आपको समझ में आया होगा अगर कहीं पे भी कोई doubt है तो comment करिएगा ओके ओके थांक्यूँ